हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। हिंदी का गद्य साहित्य के अंतर्गत हम बातचीत कर रहे हैं हिंदी उपन्यासों के विकास क्रम के ऊपर, और जिसमें हमने प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासों की एक सीरीज प्रस्तुत करने की कोशिश की है, जिसमें अब तक सामाजिक, ऐतिहासिक, तिलस्मी और अय्यारी प्रवृत्तियों पर लिखे गए उपन्यासों और उनके उपन्यासकारों पर हमने विस्तार से बातचीत कर लिया है। उम्मीद है कि आप सभी उन सभी वीडियोस को देख लिए होंगे और आपका एक बेसिक कॉन्सेप्ट हिंदी उपन्यासों के विकास क्रम पर धीरे-धीरे बनने लगा होगा। आज की वीडियो लेक्चर में हम चर्चा करेंगे कि जासूसी प्रवृत्ति पर जो भी उपन्यास लिखे जा रहे थे वो कौन-कौन थे और उसमें प्रमुख उपन्यासकार कौन रहे। अगर बात करें घटनात्मक उपन्यास जासूसी की तो 19वीं सदी में अंग्रेजी में सर आर्थर कानन डायल के जासूसी उपन्यास बहुत लोकप्रिय हुए थे। अंग्रेजी के प्रभाव स्वरूप बंगला में भी जासूसी उपन्यास लिखे जाने लगे। इसके बाद अगर हिंदी की बात करें तो सबसे पहला जो नाम आता है जासूसी उपन्यासकारों के रूप में वो नाम है गोपाल राम गहमरी। सन अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में गोपाल राम गहमरी ने बंगला से हीरे का मोल उपन्यास अनुदित कर प्रकाशित कराया। इसे पाठकों ने काफ़ी पसंद किया। उत्साहित होकर गोपाल राम गहमरी ने सन 1900 में गहमर से जासूस नामक मासिक पत्र निकाला, जो कि आपके लिए परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहले तो ध्यान में आपको रखना पड़ेगा कि गोपाल राम गहमरी का संबंध जासूसी उपन्यासों से है और उन्होंने बंगला से सबसे पहले हिंदी में अनुवाद किया। इसके बाद उनका इसमें काफ़ी मन लग गया और उन्होंने सन 1900 ईस्वी में गहमर से जासूस नामक मासिक पत्र निकालना शुरू कर दिया। अब इस वाक्य में आपको दो तीन चीज़ें ध्यान में रखना है कि जासूस नाम का पत्र कहाँ से निकलता था, गहमर से। वो पत्र कैसा था, मासिक था और कब निकलना शुरू हुआ, सन 1900 ईस्वी में। इसके लिए आपको निरंतर जासूसी उपन्यास लिखने पड़े। और ध्यान देने वाली बात यह है कि गोपाल राम गहमरी ने गहमर से जासूसी प्रवृत्तियों पर आधारित उपन्यास लिखने के लिए जासूस नामक पत्र निकाला और लगातार उसके लिए इन्होंने उपन्यास भी लिखा, ताकि जो पत्र है मासिक पत्र था तो जब तक उसको कंटेंट नहीं मिलेंगे तब तक वो लगातार नहीं छपेगा। इसलिए खुद गोपाल राम गहमरी ने आगे बढ़कर जासूसी प्रवृत्ति पर ज़्यादा उपन्यास लिखे और इसका परिणाम यह हुआ कि, अ, गोपाल राम गहमरी ने लगभग 200 जासूसी उपन्यास लिखे हैं। इससे पहले हमने किशोरीलाल गोस्वामी के बारे में चर्चा किया था कि उन्होंने कुल पैंसठ उपन्यास लिखे थे, लेकिन यहाँ पर आप संख्या देख रहे हैं गोपाल राम गहमरी की, जिन्होंने कि लगभग 200 उपन्यास लिखे हैं और जासूसी प्रवृत्ति पर, जिसे हम कथा सम्राट के नाम से जानते हैं, उपन्यास सम्राट के नाम से जानते हैं और उनके नाम से ही हिंदी उपन्यास को हमने विभाजित भी किया है, उनके पूर्व, उनके समय के और उनके बाद के कालक्रम को हमने ध्यान में रखा है। उन्होंने भी कभी 200 उपन्यास नहीं लिख पाए, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि गोपाल राम गहमरी किस औसत से उपन्यास लिखते रहे होंगे, ये बस कल्पना की जा सकती है। खैर, आगे बढ़ते हुए हम उनके महत्वपूर्ण उपन्यासों को देख लेते हैं, जिसमें अद्भुत लाश, जिसका प्रकाशन सन अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ, गुप्तचर अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी, बेकसूर की फांसी उन्नीस सौ ईस्वी, सर कटी लाश उन्नीस सौ ईस्वी, खूनी कौन उन्नीस सौ ईस्वी, बेगुनाह का खून उन्नीस सौ ईस्वी, जमुना का खून उन्नीस सौ ईस्वी, डबल जासूस उन्नीस सौ ईस्वी, मायाविनी उन्नीस सौ एक ईस्वी। तो आप देख रहे हैं कि सन उन्नीस सौ ईस्वी में इन्होंने कई उपन्यास लिखे हैं, लगभग एक दो तीन चार पाँच छः के आसपास में इन्होंने उपन्यास लिखा। इसका कारण था कि ये गहमर से जासूस नामक मासिक पत्र का संपादन किया करते थे, तो उसके लिए इनको उपन्यास लिखने पड़े। इसके बाद मायाविनी उन्नीस सौ एक ईस्वी में, चक्करदार चोरी उन्नीस सौ एक ईस्वी, जासूस की भूल उन्नीस सौ एक ईस्वी, भयंकर चोरी उन्नीस सौ एक ईस्वी में प्रकाशित हुआ। जादूगरनी मनोला उन्नीस सौ एक ईस्वी में, माल गोदाम में चोरी उन्नीस सौ दो, जासूस की चोरी उन्नीस सौ दो ईस्वी, अद्भुत खून उन्नीस सौ दो ईस्वी, जासूसी पर जासूसी, जासूस पर जासूसी उन्नीस सौ चार ईस्वी, डाके पर डाका उन्नीस सौ चार ईस्वी, जासूस चक्कर में उन्नीस सौ छः ईस्वी, खूनी का भेद उन्नीस सौ दस ईस्वी, इंद्रजालिक जासूस उन्नीस सौ दस ईस्वी, लाइन पर लाश सन उन्नीस सौ दस ईस्वी, किले में खून उन्नीस सौ दस ईस्वी, भोजपुर की ठगी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी, गुप्त भेद उन्नीस सौ तेरह ईस्वी, जासूस की अय्यारी उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में प्रकाशित हुए। ये सभी इनके महत्वपूर्ण उपन्यास रहे हैं। तो हमने यहाँ पर कई उपन्यासों के बारे में चर्चा किया। अगर परीक्षा के दृष्टिकोण से मैं बात करूँ तो कई बार पूछा गया है अद्भुत लाश को, सरकटी लाश, ठीक है, बेगुनाह का खून। और आप देख रहे हैं कि इनके उपन्यासों के जो शीर्षक हैं वो भी उसी टाइप से हैं, इसलिए आपको पकड़ने में ज़्यादा चो दिक्कत नहीं होगी, जिसमें कि जासूस शब्द लगा रहेगा, खून शब्द लगा रहेगा, चोरी, ठीक है, और जो भी टॉपिक्स हैं उसको आप आराम से पकड़ सकते हैं। थोड़ा सा आईक्यू लेवल वहाँ पर प्रयोग करना पड़ेगा। आगे बात करें तो जासूसी उपन्यासों में प्रायः चोरी, डकैती, खून, ठगी आदि से संबंधित कोई भयंकर कांड घटित हो जाता है। जासूस उसके सुराग में लग जाता है। क्रमशः उसी प्रकार के अन्य कांड घटित होते हैं। कथानक उलझ जाता है। अंततः जासूस की बुद्धि, धैर्य, साहस और कौशल से घटना का रहस्य उद्घाटित होता है। इसी टेक्निक के आधार पर ये उपन्यास लिखे जाते हैं। अब आपको ध्यान में रखना है परीक्षा के दृष्टिकोण से कि इनके क्रम को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। आपने देखा कि गोपाल राम गहमरी ने एक साल में कई उपन्यास उन्होंने लिखा है, मिनिमम छः से सात उपन्यास तो उन्होंने लिखा ही लिखा है।
तो बस उनके आपको कालक्रम को ध्यान में रखना पड़ेगा। कई बार आज बदलते हुए पैटर्न में इस तरीके के सवाल पूछे जा रहे हैं और कैसे पकड़ा जाए इनके टॉपिक्स को, इनके उपन्यासों के नामों को, तो उसमें लगा रहेगा चोरी, डकैती, खून, ठगी आदि शब्द कहीं न कहीं रूप से जुड़े रहेंगे। इसी टेक्निक्स पर ये सारे उपन्यास लिखे गए हैं। इन उपन्यासों का उद्देश्य भी हल्के ढंग का मनोरंजन ही है। उद्देश्य की दृष्टि से तिलस्मी अय्यारी उपन्यासों के निकट होते हुए भी ये उपन्यास उनसे भिन्न कोटि के होते हैं। हालांकि आप देखेंगे कि प्रेमचंद पूर्व जितने भी उपन्यास लिखे गए हैं सबका उद्देश्य मनोरंजन, उपदेश परक और सुधारवाद का ही ज़्यादातर रहा है। अब यहाँ पर बात की जा रही है कि उद्देश्य की दृष्टि से जासूसी उपन्यास भी तिलस्मी अय्यारी उपन्यासों के जैसे ही लगते हैं, लेकिन फिर भी उनसे वो अलग हैं। जासूसी उपन्यासों में घटित होने वाली घटनाएं जीवन की यथार्थ स्थिति के निकट होती हैं। उनमें कल्पना के साथ ही बुद्धि का भी संयोग होता है। ये अंतर है। हो सकता है कि आपसे इंटरव्यू में पूछ लिया जाए कि तिलस्मी और अय्यारी उपन्यासों तथा जासूसी उपन्यासों में क्या अंतर है, तो आप यहाँ बता सकते हैं कि जो तिलस्मी अय्यारी उपन्यास थे उसमें कल्पना की प्रधानता ज़्यादा थी, जबकि जासूसी उपन्यासों में जीवन की यथार्थ स्थिति के साथ ही उसमें बुद्धि का भी संयोग होता है और साथ ही कल्पना को भी उसमें जोड़ा जाता है। यानी कि कल्पना के साथ साथ बुद्धि का भी संयोग होता है और जीवन की यथार्थ स्थिति का उसमें वर्णन करने का प्रयास उपन्यासकार द्वारा किया जाता है। गोपाल राम गहमरी ने अपने उपन्यासों में एक प्रकार का नैतिक दृष्टिकोण भी रखा है। उन इन्होंने आचरणशील पात्रों के जीवन का अंतिम परिणाम शुभ दिखाकर युग की आदर्शवादी मनोवृत्ति के साथ साथ अपना मानसिक तादात्म्य दिखाया है। यानी कि जितने भी उपन्यास लिखे गए हैं वो जासूसी प्रवृत्ति के थे, लेकिन उनका जो एंड होता था, परिणाम वो दुखद न होकर सुखद होता था, शुभ होता था। जैसे शुरुआती दौर में आप बॉलीवुड की फिल्मों को देखेंगे तो उसमें ट्रेजिडी बहुत कम दिखाई देती है, अंत में नायक नायिका आपस में मिल जाते हैं। ठीक वैसे इसमें भी दिखाने का प्रयास किया गया है। और परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे जो महत्वपूर्ण पॉइंट्स मैं अब बताने जा रहा हूँ कि गोपाल राम गहमरी को हिंदी का कानन डायल कहा जाता है। कई बार ये परीक्षा में सवाल पूछा जा चुका है कि कानन डायल के नाम से किस उपन्यास को, को जाना जाता है, तो उसका नाम है गोपाल राम गहमरी, यानी कि जी आर जी को हम कानन डायल के नाम से जानते हैं। अगर इस प्रवृत्ति पर लिखने वाले दूसरे उपन्यासकार पर बात करें तो उनका नाम है रामलाल वर्मा। बाप बाबू गोपाल राम गहमरी के बाद रामलाल वर्मा ने चालाक चोर, जासूस के घर खून, जासूसी कुत्ता, अस्सी हजार की चोरी आदि कई उपन्यास लिखकर जासूसी उपन्यासों की परंपरा को आगे तक जीवित रखा। इनके अलावा किशोरीलाल गोस्वामी कृत जिंदे की लाश 1906 ईस्वी में, जयराम दास गुप्त का लंगड़ा खूनी 1907 ईस्वी में तथा काला चांद प्रकाशित हुआ। इसके अलावा राम प्रसाद लाल का हम्माम का मुर्दा सन 1930 ईस्वी में उपन्यास प्रकाशित किए गए, जो कि जासूसी परंपरा में रखे जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि किशोरी लाल गोस्वामी अभी तक जितनी भी प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यास की प्रवृत्तियाँ रही हैं, उसमें सबसे महत्वपूर्ण उपन्यासकार के रूप में अभी तक दिखाई पड़ रहे हैं। इनका जो जासूसी प्रवृत्ति पर लिखा गया उपन्यास है उसका नाम है जिंदे की लाश। हो सकता है कि परीक्षा में आपसे पूछ लिया जाए और लगेगा कि ये गोपाल राम गहमरी का है, लेकिन ये सही जवाब होगा इसका किशोरी लाल गोस्वामी का। तो ये छोटी-छोटी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। जासूसी उपन्यासों के क्षेत्र में सर्वाधिक सफलता गोपाल राम गहमरी को ही प्राप्त हुई। इन लोगों ने तो लिखा है, लेकिन गोपाल राम गहमरी ने जो 200 उपन्यास लिखकर अपना लोहा मनवाया उसको किसी ने कभी पार नहीं कर पाया। जैसे कि क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर ने जितना रन बना दिया, शायद ही कोई बैट्समैन वहाँ तक पहुँच पाए। उसी तरीके से जोड़कर आप गोपाल राम गहमरी को भी देख सकते हैं कि इन्होंने जासूसी प्रवृत्ति को आधार बनाकर लगभग 200 उपन्यास लिखा। कई बार एग्जाम में ये पूछ लिया जाता है। तो दो उपन्यासकारों को, प्रेमचंद पूर्व उपन्यासकारों को आपको ध्यान में रखना है। पैंसठ लिखा किशोरीलाल गोस्वामी ने और 200 लिख दिया गोपाल राम गहमरी ने। और मैंने बताया है कि जिसे हम कथा सम्राट, कहानी सम्राट, उपन्यास सम्राट के रूप में जानते हैं, उन्होंने जो भी लिखा बहुत ही ठोस लिखा है। तो आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से तैयारी करना है तो इन छोटी-छोटी चीज़ों को भी ध्यान में रखना पड़ेगा। तो मुझे उम्मीद है कि आज का ये जो वीडियो लेक्चर था घटनात्मक उपन्यास के अंतर्गत जासूसी प्रवृत्ति पर लिखे गए उपन्यासों पर हमने बातचीत किया, वो अच्छा लगा होगा। कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।